युगों युगों से चल रहा है मेल, ग्रह नक्षत्रों का सब है खेल। ब्रह्मांड में ग्रह रोज बदलते हैं अपनी चाल। आइए जानते हैं आज कौन सी राशि होगी माला माल।
जय शनिदेव। प्रिय भक्तगणों, मैं स्वामी राजऋषि शनि पीठ मंदिर ईस्ट पटेल नगर नई दिल्ली से आज आपके समक्ष प्रस्तुत हूँ। 10 वर्ष की आयु से ही मैं अपने पूजनीय पिताश्री Guru Rajneesh ऋषि जी के निर्देशन में astrology, न्यूमरोलॉजी एवं धर्म ग्रंथों का अध्ययन कर रहा हूँ। तो क्या कहते हैं आपके सितारे, कैसा रहेगा आज आपका दिन, क्या करें क्या ना करें, किन चीजों से सावधान रहना है, यह सब जानने के लिए आखिर तक देखते रहिए आज का राशिफल।
आज 14 जनवरी 2020 दिन मंगलवार, माघ मास का कृष्ण पक्ष चल रहा है और आज चतुर्थी तिथि दोपहर 2:49 तक रहेगी और उसके पश्चात पंचमी तिथि लग जाएगी। आज अभिजीत मुहूर्त दोपहर 12:09 से लेकर 12:51 तक रहेगा। इस दौरान किसी भी शुभ कार्य की शुरुआत करने से आपको उसमें सफलता प्राप्त होगी। आज राहु काल दोपहर 3:07 से लेकर शाम 4:26 तक रहेगा। इस दौरान आप किसी भी शुभ कार्य को करने से परहेज करें। जिन भी भक्तगणों ने हमारे इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है, उनसे मेरा अनुरोध है हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे हर लेटेस्ट वीडियो की जो नोटिफिकेशन है वो उन तक सबसे पहले पहुंच सके। हमारी इस वीडियो को लाइक करें, उसको शेयर करें, कमेंट करें। आइए अब जानते हैं सिंह यानी कि लियो राशि का आज का राशिफल। आज सुबह उठने के साथ ही आपके शरीर में चुस्ती और फुर्ती होगी और आप आज अत्यंत ही तरोताजा महसूस करेंगे। आज आपके अंदर जो जोश है उससे आप अपने सभी कार्यों को पूरा करने की कोशिश करेंगे। इसी कारण से आज आपको प्रमोशन का अवसर प्राप्त हो सकता है और समाज में भी आपके बढ़ चढ़कर भाग लेने से आपकी मान प्रतिष्ठा में इजाफा हो सकता है। आज आपके ऊपर वर्कलोड थोड़ा अधिक रहने वाला है, परंतु घबराए नहीं। अपने कार्य बनने से, अपने काम पूरे होने से आज आपको खुशी अवश्य मिलेगी।
भक्तगणों, इस चर्चा को आगे बढ़ाने से पूर्व मैं आपसे कहना चाहूंगा कि यदि आपका या आपके बच्चों का पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है, एग्जाम में अच्छे नंबर नहीं आ पा रहे हैं, या नौकरी मिलने में समस्या हो रही है, या नौकरी तो मिल गई है पर प्रमोशन नहीं हो पा रहा है, इनकम से ज्यादा खर्चा हो जाता है, ट्रांसफर हो रहे हैं, शादी नहीं हो पा रही है, या आपका अपना घर नहीं बन पा रहा है, आपका जो व्यापार है उसमें वृद्धि नहीं आ पा रही है, आपके पास धन की कमी बनी रहती है, या आपका स्वास्थ्य अच्छा नहीं रहता, आप हर समय बीमार रहते हैं, या आपके बच्चे बीमार रहते हैं, या अन्य ऐसी किसी भी समस्या से आप पीड़ित हैं, तो आप स्क्रीन पर आ रहे नंबरों पर हमारी वेबसाइट पर जाकर या ईमेल के माध्यम से या व्हाट्सएप वीडियो कॉल के द्वारा Guru Rajneesh ऋषि जी से या गुरु माँ रुक्मणी जी से या आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं, जिसके लिए आपको एक छोटी सी फीस जरूर देनी होगी, जिसका प्रयोग शनिपीठ मंदिर की व्यवस्था चलाने के लिए, हमारे द्वारा गरीब लड़कियों के लिए फ्री कंप्यूटर इंस्टीट्यूट चलाने के लिए, कर्म के काम जैसे कि यज्ञों महायज्ञों के आयोजन के लिए, प्रसाद एवं लंगर के वितरण के लिए किया जाता है। आपके द्वारा दी गई इसी फीस में से हम अगले दिन प्रमुख रूप से आपके नाम से आपके लिए पूजा अवश्य करते हैं।
आपके जो कनेक्शंस थे वो आज आपको फायदा पहुंचाएंगे। आज आप कुछ कैलकुलेटेड रिस्क भी लेंगे जो भविष्य में चलकर आपको अच्छा खासा लाभ करा सकते हैं। आपके जीवन में जो भी महिलाएं हैं उनका सहयोग आज आपको प्राप्त होगा और विशेष तौर पर आज अपनी माता जी का आशीर्वाद लेने से आपके कार्यों की पूर्ति होगी। आज आप अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें।
Singh rashi वालों, अगर आपकी शादी की उम्र हो गई है और फिर भी आपकी शादी में देरी हो रही है तो आपको अपने हाथ में एक मंत्र सिद्ध प्राण प्रतिष्ठित नीलम की अंगूठी अवश्य ही धारण करनी चाहिए। कुंडली का अध्ययन किसी योग्य एस्ट्रोलॉजर द्वारा अवश्य ही करवा लेना चाहिए और यदि आप हमसे ज्योतिष परामर्श लेना चाहते हैं तो आप हमें संपर्क कर सकते हैं।
आइए अब जानते हैं वो चमत्कारी उपाय जिसे करने से आप यदि अपने जीवन में कर्ज के बोझ के तले दबे जा रहे हैं, आप जितना भी कमाते हैं वो सभी आपकी ब्याज या प्रिंसिपल अमाउंट को ही चुकाने में खर्च हो जाता है, तो आज इस उपाय को करने से निश्चित तौर पर आपको जल्द ही अपने जो कर्ज है उससे मुक्ति मिलेगी। आज आप किसी हनुमान मंदिर में जाकर हनुमान जी के सम्मुख कुश के आसन पर विराजमान होकर सबसे पहले हनुमान जी को प्रणाम करें। फिर जनेऊ का एक जोड़ा वाला चोला चढ़ाकर चमेली के तेल का दीपक, गुग्गल की धूपबत्ती व चंदन की अगरबत्ती समर्पित करें। उसके बाद पान के एक पत्ते पर थोड़ा सा शुद्ध मक्खन लगाकर पीले पुष्पों के साथ अर्पित करें। इसके बाद गुड़ चने का भोग लगाएं और कुछ पैसा आप भगवान जी को अर्पित करें और हनुमान जी से प्रार्थना करें।
आप इसके बाद 11 बार परिक्रमा करें और 11 बार हनुमान चालीसा का पाठ करें और एक बार ऋण मोचन मंगल स्रोत का पाठ करें। जब ये कार्य समाप्त हो जाए उसके बाद आप मंदिर के पंडित जी से प्रसाद स्वरूप में थोड़े से चने और गुड़ प्राप्त करें। घर लौटकर गुड़ चने को लाल वस्त्र में बांधकर किसी सुरक्षित स्थान पर रखें। जब आपका एक कर्जा आपके सर से उतर जाए तो आप इस प्रसाद को ग्रहण करें। निश्चित तौर पर यदि आप इस उपाय को श्रद्धापूर्वक करते हैं तो जल्द से जल्द आपके जीवन में आप कर्ज से मुक्त हो जाएंगे। आज का आपका राशिफल देखते हुए मैं आपको 3 स्टार देता हूं।
नाम वरुण घोष है। हम कलकत्ता से दिल्ली में आया था। बहुत दिन कुछ इधर उधर बहुत पंडित के पास गया था, कुछ काम नहीं हुआ। फिर अचानक इधर एक राजेंद्र प्लेस में गुरुजी का बैनर देख के हम इधर आया था। तो ये हम नाक पहना है, पहनने के बाद हमको पहले से बहुत ही अच्छा काम हो रहा है। और लोगों को भी हम बोलना चाहता है कि आप लोगों का कुछ प्रॉब्लम गुरुजी के पास आइए, गुरुजी आप लोगों का प्रॉब्लम सॉर्ट आउट करेंगे।
हमारे वेदों, पुराणों, धर्म ग्रंथों और ज्योतिष शास्त्रों पर आधारित उपायों को और अधिक जानने के लिए हमारे द्वारा बनाई गई और वीडियोस को यहाँ पर क्लिक करके आप देखते रहें।